माना कि देखो हमारे देश में इनकम टैक्स कम लोग पे करते हैं, बट मैक्सिमम लोग, ज्यादातर लोग जीएसटी तो पे करते हैं ना, कोई ऑप्शन भी नहीं है। आपने मोबाइल फोन खरीदा, आपने घड़ी खरीदी, हर एक चीज पे सरकार हमसे टैक्स लेती है। और एक आम नागरिक क्या चाहता है कि उसके टैक्स का इस्तेमाल होना चाहिए, उसके टैक्स के पैसे का इस्तेमाल होना चाहिए देश की डेवलपमेंट के लिए, सड़कों के लिए, इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए। लेकिन देखो जब एक ब्यूरोक्रेट, जब कोई ऑफिसर जनता की गाड़ी कमाई, जनता की मेहनत की कमाई का इस्तेमाल करे अपने पर्सनल कंफर्ट के लिए, ऐशो आराम के लिए, तो ये कहां तक उचित है। बात देखो यूटी चंडीगढ़ जो यूनियन टेरिटरी है इसके ऑफिसर्स की है, इन्होंने ना चंडीगढ़ से दिल्ली ट्रैवल पर लाखों रुपए खर्च कर दिए। चंडीगढ़ से दिल्ली आना बिजनेस क्लास में, फ्लाइट में, जबकि ट्रेन में भी सिर्फ पांच घंटे का रास्ता है। इसके अलावा दिल्ली में आके बिल्कुल फाइव स्टार होटल्स में रुकना, जहां पे एक एक दिन के पच्चीस तीस हजार रुपए लगते हैं, शायद उससे भी ज्यादा। देखो सरकार जो टैक्स इकट्ठा करती है ना, कई बार तो ऐसे लोगों से भी टैक्स ले लेती है जिनके पास, बेचारों के पास में दो वक्त की रोटी नहीं होती खाने के लिए। मतलब कई बार फूड आइटम्स में भी सरकार जीएसटी ले लेती है। तो उनके पैसे का इस्तेमाल जब होता है ब्यूरोक्रेट्स के ऐशो आराम के लिए, ये तो बिल्कुल एथिकल नहीं है। अब जाके यूटी के जो एडमिनिस्ट्रेटर हैं बनवारी लाल पुरोहित, इन्होंने मना कर दिया है कि कोई भी ब्यूरोक्रेट प्लेन से नहीं जाएगा चंडीगढ़ से दिल्ली, ट्रेन में जाएगा, हरियाणा भवन, पंजाब भवन यहां पे रुकेगा, होटल में नहीं रुकेगा। क्या क्या एथिकल इश्यूज हैं? पब्लिक फंड्स का मिसयूज, पर्सनल कंफर्ट की प्रेफरेंस बजाय इसके कि पैसों का इस्तेमाल होना टैक्स पेयर्स के, जनता के हित के लिए। ट्रांसपेरेंसी एंड अकाउंटेबिलिटी नहीं है, ये तो इंडियन एक्सप्रेस ने खोज निकाला, अदरवाइज पब्लिक डोमेन में थोड़ी था कि इस प्रकार से ब्यूरोक्रेट पैसा खर्च कर रहे हैं अंधाधुंध अपने पर्सनल कंफर्ट के लिए। कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट, खुद ही तय कर रहे हैं, होम सेक्रेटरी हैं ये, खुद ही तय कर रहे हैं कि मैं कौन से होटल में रुकूंगा, कोई गाइडलाइन नहीं, कुछ भी नहीं, होम सेक्रेटरी है तो बस अपनी मर्जी से कहीं की भी टिकट बुक करी, कुछ भी। पब्लिक का ट्रस्ट कम होता है, फिर लोग टैक्स पे नहीं करते, लोगों को लगता है कि यार ये हमारे पैसों को उड़ाते हैं ब्यूरोक्रेट, पॉलिटिकल लीडर्स, क्या ही टैक्स पे करें। ये तो प्रोफेशनल एथिक्स का भी वायलेशन है। और सबसे लास्ट में दूसरे जो जूनियर रैंक के अधिकारी हैं ना, उसके लिए क्या प्रेसिडेंट सेट किया जा रहा है कि आप भी ऐसे ही पैसों को उड़ाइए, हम भी उड़ाते हैं, कल को आप हमारी पोस्ट पे आए आए तो आप भी बस पैसे उड़ाइए जनता के। क्या ये प्रेसिडेंट सेट किया जा रहा है सीनियर ऑफिसर्स के द्वारा? तो ये सारे एथिकल इश्यूज हैं। डेट है आज की 10 अगस्त 2023। आज काफी सारे इंपॉर्टेंट इश्यूज हम डिस्कस करेंगे। हिंदू में तो सिर्फ एक इशू है डिस्कस करने लायक, वो भी इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन Data Protection Bill जिसके आर्टिकल्स काफी बार आए, लेकिन हमने सोचा कि जब पूरा बिल पास हो जाएगा तब हम ये इशू डिस्कस करेंगे। अब पार्लियामेंट से पास हो चुका है तो डिजिटल Data Protection Bill वाला आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे। Communal violence से क्या नुकसान होता है देश को, ये डिस्कस करेंगे, क्यों communal violence फैलता है। फिर एक आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे केरला का जो नया नाम है क्या है आर्टिकल में आप जानोगे केरला का नया नाम क्या है और क्यों है, क्या ये सही है नाम चेंज करना सिटीज के। चलिए Discussion स्टार्ट करते हैं। Discussion का first important article digital personal data protection bill 2023 से संबंधित है। पार्लियामेंट से अब यह बिल पास हो चुका है। आप GS Paper 2 से इस आर्टिकल को, इस बिल को रिलेट कर सकते हो। देखो, बिल्कुल बेसिक से हम शुरुआत करते हैं। बिल में बोला जाता है ये बिल जो है पर्सनल डेटा को प्रोटेक्ट करने के लिए है, पर्सनल डेटा की प्राइवेसी को प्रोटेक्ट करने के लिए है। तो जैसा मैंने आपको बोला, बिल्कुल बेसिक से शुरुआत करते हैं। पर्सनल डेटा का क्या मतलब है? पर्सनल डेटा मतलब ऐसा डेटा जिसकी सहायता से किसी इंडिविजुअल को आइडेंटिफाई किया जा सके, उसको पहचाना जा सके। जैसे महेश है, महेश का नाम, महेश कहाँ पे रहता है, महेश का मोबाइल नंबर, महेश की ईमेल आईडी, महेश का जेंडर, मतलब हर एक वो चीज़ जिसकी सहायता से इंडिविजुअल को डायरेक्टली आइडेंटिफाई किया जा सके, वो है पर्सनल डेटा। किन किन पर एप्लीकेबल होता है ये बिल जो है? वो लोग जो देखो पर्सनल डेटा की ना प्रोसेसिंग करते हैं। आप पूछोगे सर ये प्रोसेसिंग क्या होता है? प्रोसेसिंग मतलब पर्सनल डेटा को कलेक्ट करना, पर्सनल डेटा को यूज करना, पर्सनल डेटा को शेयर करना, पर्सनल डेटा को स्टोर करना, पर्सनल डेटा को डिलीट करना, ये सारी चीजें प्रोसेसिंग में आती हैं। अब समझ गए पॉइंट। पर्सनल डेटा को मतलब आपको पता लग गया, पर्सनल डेटा की प्रोसेसिंग का मतलब आपको पता लग गया। तो ये जो बिल है ना एप्लीकेबल है वो सारे लोग जो पर्सनल डेटा की प्रोसेसिंग करते हैं, चाहे ऑनलाइन में, जैसे आप अमेजोन और फ्लिपकार्ट पर कोई प्रोडक्ट परचेज करते हो, आपका सारा पर्सनल डेटा चला जाता है उनके पास, तो ये हुई online processing of personal data. दूसरा offline processing of personal data, जैसे महेश मान लीजिए हॉस्पिटल में गया, अब वहां पे तो डॉक्टर ने ना पेपर पे इंफॉर्मेशन ले ली महेश की, महेश का नाम क्या है, फोन नंबर सब, लेकिन बाद में हॉस्पिटल के स्टाफ ने ना उस इंफॉर्मेशन को डिजिटाइज कर दिया, यानी बाद में कंप्यूटर में अपलोड कर दिया टाइप करके। तो ऐसे लोगों पर भी एप्लीकेबल है ये बिल। इसके साथ साथ महेश मान लीजिए यूएसए की किसी वेबसाइट से कोई चीज परचेज करता है, यानी वो वेबसाइट जो इंडिया के लोगों को प्रोडक्ट ऑफर करती है और इंडिया के लोगों की जो पर्सनल इंफॉर्मेशन है, पर्सनल डेटा है, उसकी प्रोसेसिंग करती है, उन लोगों के लिए भी एप्लीकेबल है ये बिल। तो मेरे क्वेश्चन का आंसर दीजिए, किन किन लोगों के लिए एप्लीकेबल है? वो लोग जो ऑनलाइन पर्सनल डेटा की प्रोसेसिंग करते हैं जैसे अमेजन, फ्लिपकार्ट, वो लोग जो ऑफलाइन डेटा ले लेते हैं पर्सनल डेटा, लेकिन बाद में उसे डिजिटाइज कर लेते हैं जैसे हॉस्पिटल वाले। तीसरे नंबर पे विदेशों में बैठे लोग जो इंडिया के लोगों का पर्सनल डेटा लेते हैं और प्रोसेसिंग करते हैं, सबके लिए ये बिल जो है वो एप्लीकेबल है।
अब आइए दूसरे पॉइंट पर, consent for personal data processing. Bill में साफ तौर पे बोला गया है कि कोई भी कंपनी जब आपके पर्सनल डेटा की प्रोसेसिंग करेगी ना, प्रोसेसिंग में वो सारी चीज़ें, पर्सनल डेटा को कलेक्ट करना, स्टोर करना, यूज करना, डिलीट करना, तो कोई भी कंपनी पर्सनल डेटा की प्रोसेसिंग करेगी ना, उससे पहले कंसेंट लेगी आपका। जैसे आप कई बार एप्लीकेशन डाउनलोड करते हो तो उससे पहले आपसे पूछा जाता है कि आपका डेटा यूज किया जाएगा, क्या आप कंसेंट देते हो? आप जब इस प्रकार से टिक मार्क लगाते हो, क्लिक करते हो, उसके बाद ही फिर एप्लीकेशन डाउनलोड हो पाती है, अदरवाइज नहीं हो पाती है। तो कंपनीज को ना आपकी कंसेंट ऑब्टेन करना जरूरी है पर्सनल डेटा प्रोसेस करने से पहले। और देखो कुछ एग्जेम्पशंस भी हैं। एग्जेम्पशंस जैसे कि एम्प्लॉयर एम्प्लॉय रिलेशनशिप है। महेश ने कहीं पे काम ज्वाइन किया तो महेश का जो एम्प्लॉयर है वो महेश की पर्सनल इंफॉर्मेशन को प्रोसेस कर सकता है सैलरी देने के लिए, दूसरी चीजों के लिए, बिना बार बार महेश की कंसेंट लिए। और जैसे देखो मेडिकल इमरजेंसी है, अब मुन्ना भाई एमबीबीएस वाला डायलॉग है ना, इमरजेंसी की हालत में फॉर्म भरना जरूरी है क्या? आंसर है नो। मतलब कि मेडिकल इमरजेंसी के दौरान कंसेंट लेना जरूरी नहीं है कि हाँ पर्सनल डेटा यूज कर लें, क्या बंदा बीमार है, बेड पे है। इसके अलावा गवर्नमेंट है, जैसे गवर्नमेंट को बेनिफिशरीज को स्कीम का लाभ देना है, मान लीजिए गरीब लोगों को, तो सरकार को भी कंसेंट लेने की आवश्यकता नहीं है। ये कुछ एग्जाम्पशंस की हमने बात की कि कहां कहां पर कंसेंट लेने की आवश्यकता नहीं है। अब आइए नेक्स्ट पॉइंट पर। देखो वो लोग जिनका पर्सनल डेटा प्रोसेस किया जा रहा है, जैसे इस केस में महेश, महेश का पर्सनल डेटा प्रोसेस किया गया, वो कहलाते हैं डेटा प्रिंसिपल। ध्यान से सुनिएगा, वो कहलाते हैं डेटा प्रिंसिपल जिनका पर्सनल डेटा प्रोसेस होता है, कलेक्ट किया जाता है। और वो लोग जो पर्सनल डेटा की प्रोसेसिंग करते हैं, जैसे अमेजॉन जैसी कंपनीज, वो कहलाते हैं इस बिल के अनुसार डेटा फिड्यूसरी। डेटा फिड्यूसरी। दोनों को क्या रोल होगा, डेटा प्रिंसिपल का, डेटा फिड्यूसरी का, सब बताया गया है इस बिल में। पहले हम बात करते हैं डेटा प्रिंसिपल की, यानी महेश जैसे लोगों की, कि उनसे क्या एक्सपेक्ट किया गया है इस बिल में। सबसे पहली चीज, डेटा प्रिंसिपल के पास में ना ये अधिकार है, पूछे कंपनी से कि आप बताइए कैसे आप प्रोसेस करोगे मेरी पर्सनल इंफॉर्मेशन को। दूसरे नंबर पे डेटा प्रिंसिपल यानी महेश को लगता है कि मेरी इंफॉर्मेशन जब कलेक्ट की गई है उसमें कुछ गलती है, तो महेश यानी डेटा प्रिंसिपल वो गलती ठीक करवा सकता है। महेश चाहे तो अपने पर्सनल डेटा को इरेज करवा सकता है, मिटवा सकता है किसी कंपनी के डेटाबेस से। नेक्स्ट चीज, data principals can nominate another person to exercise their rights. Mahesh जो है किसी और पर्सन को भी नॉमिनेट कर सकता है, फॉर एग्जाम्पल सुरेश को, कि कल को मान लीजिए मेरी डेथ हो जाए, मैं बीमार हो जाऊं, तो मेरे पर्सनल डेटा से संबंधित जो डिसीजन है ना वो सुरेश लेगा, जिसे बैंक अकाउंट में हम नॉमिनेट करते हैं। Next, grievance redressal. Data principal के पास में यह अधिकार होगा कि उनकी अगर कोई समस्या है तो उसका समाधान करें डेटा फिड्यूशरी यानी अमेजॉन जैसी कंपनीज जो पर्सनल डेटा की प्रोसेसिंग कर रही हैं। लेकिन देखो महेश को यानी डेटा प्रिंसिपल को अगर अधिकार दिए गए हैं तो उनकी कुछ ड्यूटीज भी बताई गई हैं। ड्यूटीज जैसे कि देखो महेश गलत कंप्लेंट नहीं फाइल करेगा किसी डेटा फिड्यूशरी के अगेंस्ट, मतलब अमेजॉन जैसी कंपनी के अगेंस्ट गलत कंप्लेंट नहीं फाइल करेगा कि इन्होंने मेरे डेटा का मिसयूज किया है। अगर ऐसे काम महेश करता है तो सरकार दस हजार रुपए तक का फाइन लगा सकती है कि आपने झूठी कंप्लेंट दर्ज करवाई। इसके अलावा महेश ना किसी दूसरे पर्सन को इम्पर्सनेट नहीं करेगा, मतलब ऐसा नहीं कि जानबूझ के महेश ने जानकारी दे दी रमेश की कि मेरा नाम रमेश है, मेरा फ़ोन नंबर ये वही है जो रमेश का फ़ोन नंबर है, यानी जो अपनी इंफॉर्मेशन है वही देगा महेश, ऐसा नहीं कि किसी और की इंफॉर्मेशन महेश ने दे दी अपनी जगह पे, ऐसा काम महेश नहीं करेगा। अब इसके बाद देखो डेटा फिड्यूशरीज के ऊपर क्या ऑब्लिगेशंस रहेंगी, उनको क्या बोला गया है बिल में, ये जान लेते हैं। ये ऑब्लिगेशंस रहेंगी। सबसे पहले तो देखो अमेजॉन जैसी कंपनीज ने ना डेटा इकट्ठा किया, डेटा को स्टोर किया, मतलब वो डेटा की प्रोसेसिंग कर रही हैं, तो ना उनकी जिम्मेदारी बनती है कि वो पर्सनल डेटा को प्रोटेक्ट करें अच्छे से, अच्छे से प्रोटेक्ट करें, किसी प्रकार की कोई चोरी नहीं होनी चाहिए पर्सनल डेटा की। अगर मान लीजिए चोरी हो भी जाती है, अमेजॉन जैसी कंपनीज ने यानी डेटा फिड्यूशरीज ने पर्सनल डेटा की प्रोसेसिंग की, लेकिन पर्सनल डेटा किसी ने चुरा लिया, हैकिंग कर ली, तो उसी समय ये डेटा फिड्यूशरीज यानी अमेजॉन जैसी कंपनीज तुरंत की तुरंत बताएंगी एक तो अफेक्टेड पर्सन्स को। मान लीजिए महेश का पर्सनल डेटा इकट्ठा किया गया था, डेटा चोरी हो गया, तो अमेजॉन महेश को तुरंत बताएगी कि भैया आपका डेटा चोरी हो गया। इसके अलावा गवर्नमेंट के द्वारा एक जो डेटा प्रोटेक्शन बोर्ड इस्टेब्लिश किया जाएगा ना, उस बोर्ड को भी बताना पड़ेगा डेटा फिड्यूशरीज को कि डेटा ब्रीच हुआ है, डेटा चोरी हुआ है। नेक्स्ट पॉइंट, एक ऑब्लिगेशन ये भी है कि जब देखो यूज पूरा हो जाता है ना, मान लीजिए महेश का पर्सनल डेटा का यूज खत्म हो गया अब, तो अमेजॉन जो है यानी डेटा फिड्यूशरी जो है वो तुरंत पर्सनल डेटा को फिर डिलीट कर देगी अगर यूज खत्म हो गया है तो। अब आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। देखो कुछ डेटा फिड्यूशरीज को सरकार बोल सकती है कि आप सिग्निफिकेंट डेटा फिड्यूशरी हो, समझ गए? कुछ ऐसी कंपनीज जो बड़ी वॉल्यूम्स में, मतलब ज्यादा ही पर्सनल डेटा की प्रोसेसिंग कर रहे हैं बड़े स्केल पे, और जिस पर्सनल डेटा की प्रोसेसिंग कंपनीज कर रही हैं वो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है, और डेटा प्रिंसिपल्स यानी महेश जैसे लोगों के राइट्स खतरे में आ सकते हैं, इस प्रकार से प्रोसेसिंग चल रही है। स्टेट की सिक्योरिटी खतरे में आ सकती है, पब्लिक ऑर्डर डिस्ट्रॉय हो सकता है, अशांति फैल सकती है। इस प्रकार से डेटा प्रोसेसिंग की जा रही है उन डेटा फिड्यूशरीज के द्वारा, फॉर एग्जांपल फेसबुक या ट्विटर के द्वारा। तो ना ऐसे डेटा फिड्यूशरीज को सरकार लेबल लगा सकती है कि भैया आप आम डेटा फिड्यूशरी नहीं हो, आप सिग्निफिकेंट डेटा फिड्यूशरी हो, बड़े डेटा फिड्यूशरी हो आप, तो इसलिए आपकी ना कुछ एक्स्ट्रा जिम्मेदारियां हैं। एक्स्ट्रा जिम्मेदारियां जैसे आपको डेटा प्रोटेक्शन ऑफिसर अपॉइंट करना होगा अपनी तरफ से एक, ताकि वो डेटा को प्रोटेक्ट कर सके। इसके अलावा आपको इंपैक्ट असेसमेंट करना होगा कि कल को कमी रह गई, पर्सनल डेटा आपकी तरफ से चोरी हो गया तो क्या इंपैक्ट पड़ेगा। ऑडिट भी आप करवाओगे, यानी ऑडिट को कंप्लाई करोगे। तो ये एक्स्ट्रा जिम्मेदारियां सरकार ने लगाई हैं बिल के अनुसार सिग्निफिकेंट डेटा फिड्यूशरीज की, यानी बड़े डेटा फिड्यूशरी जो बड़े लेवल पे पर्सनल डेटा की प्रोसेसिंग करते हैं। लेकिन ना कुछ एग्जम्पशंस दी हैं सरकार ने। कुछ केसेस में ये सारी जिम्मेदारियां ना तो डेटा प्रिंसिपल के अधिकार ना ही डेटा फिड्यूशरी की ऑब्लिगेशंस लागू होंगे कुछ केसेस में। जैसे देखो, किसी अपराध की इन्वेस्टिगेशन करनी है, किसी अपराध को होने से बचाना है, तब ये सारी चीजें लागू नहीं होंगी, ना तो डेटा प्रिंसिपल के अधिकार ना ही डेटा फिड्यूशरी की ऑब्लिगेशंस। इसके अलावा लीगल राइट्स या फिर क्लेम्स को इन्फोर्स करवाना है तब नहीं लागू होंगी ये चीजें। सेंट्रल गवर्नमेंट नोटिफिकेशन जारी करके कुछ चीजों में एग्जम्पशन दे सकती है कि वहां पे भी डेटा प्रिंसिपल के अधिकार और डेटा फिड्यूशरी की जिम्मेदारियां लागू नहीं होंगी। जैसे मान लीजिए कोई सिक्योरिटी एजेंसी है, आईबी है, इंटर, इंटेलिजेंस ब्यूरो है, वो कोई ऑपरेशन चलाती है स्टेट के इंटरेस्ट में, स्टेट की सिक्योरिटी को प्रोटेक्ट करने के लिए, वहां पे ये सब चीजें लागू नहीं होंगे। वो लोग तो किसी का भी डेटा कैसे भी प्रोसेस कर लें, उनके ऊपर कोई चीज लागू नहीं होगी, छूट है। इसके अलावा कोई रिसर्च करनी है स्टैटिस्टिकल पर्पजेज के लिए भी ये सारी चीजें लागू नहीं होंगी, डेटा फिड्यूशरी और डेटा प्रिंसिपल वाली। समझ गए, ये एग्जाम्पशन सरकार ने दी है। नेक्स्ट है processing of personal data of children. Bill में साफ तौर पे बोला गया है कि देखो बच्चों का इस प्रकार का कोई भी डेटा प्रोसेस नहीं किया जाएगा डेटा फिड्यूशरीज के द्वारा, यानी अमेजन जैसी कंपनीज के द्वारा, जिससे बच्चों की वेलबींग को नुकसान पहुंचे, उनको ट्रैक किया जा सके, उनके बिहेवियर को मॉनिटर किया जा सके, उनको टारगेट करते हुए एडवर्टाइजमेंट की जा सके। इस प्रकार से कोई भी बच्चों का जो डेटा है प्रोसेस नहीं किया जाएगा कंपनीज के द्वारा। अगर कोई कंपनी करती है, डेटा फिड्यूशरी ऐसा करता है, तो हर एक ऑफेंस के लिए पांच लाख रुपए लगेंगे, फाइन लगेगा।
ये तो हमने डिस्कस कर ही लिया कहां कहां पे एग्जाम्पशंस सरकार ने दी हैं। नेक्स्ट है cross border transfer of data. हमारे देश से लोगों का इकट्ठा किया हुआ पर्सनल डेटा यानी डेटा प्रिंसिपल्स का जो डेटा है वो दूसरे देश में ले जाया जा सकता है, फॉर एग्जांपल इंडिया से यूएस में। लेकिन कंडीशन सरकार ने ये रखी है कि हम नोटिफिकेशन जारी करके मना कर सकते हैं कि इंडिया से डेटा इस देश में नहीं ले जाया जा सकता। नोटिफिकेशन जारी करके हम बता सकते हैं कि इन देशों के अलावा बाकी देशों में इंडियंस का पर्सनल डेटा इंडिया से ले जाया जा सकता है। सरकार जैसे चाइना वगैरह देशों को बोल देगी कि इन देशों में इंडिया का पर्सनल डेटा नहीं ले जाया जा सकता। बाद में लास्ट पॉइंट ये है, डेटा प्रोटेक्शन बोर्ड इस्टेब्लिश किया जाएगा जिसमें सदस्यों को दो साल के लिए अपॉइंट किया जाएगा और उनका री अपॉइंटमेंट भी हो सकता है। डेटा प्रोटेक्शन बोर्ड का काम क्या होगा, ये देखना कि बिल के प्रोविजंस को ठीक से इंप्लीमेंट किया जा रहा है नहीं किया जा रहा। अगर डेटा चोरी होता है तो उस मामले में डेटा फिड्यूशरी को डायरेक्शंस देना, ऑर्डर देना कि भैया ये कीजिए जल्दी से। इसके अलावा डेटा प्रिंसिपल की फॉर एग्जांपल महेश की कोई शिकायत है किसी कंपनी के अगेंस्ट कि उसका डेटा मिसयूज हुआ है तो शिकायत कर सकता है महेश डेटा प्रोटेक्शन बोर्ड को। तो इस प्रकार से हमने सारे के सारे प्रोविजंस डिस्कस कर लिए। अब देखो कुछ कंसर्न्स हैं उनकी बात करते हैं बिल के प्रोविजंस को लेके। सबसे पहले सरकार ने देखो अपने आप को तो इतना सारा एग्जम्पशन दे दिया। सरकार ने बोल दिया कि जो स्टेट एंटिटीज हैं वो तो देखो पर्सनल डेटा को प्रोसेस कर सकती हैं, किसी भी प्रकार से कोई अधिकार लागू नहीं होंगे डेटा प्रिंसिपल्स के, कुछ भी नहीं है, वो मर्जी चाहे कुछ भी कर सकते हैं। राइटर कहते हैं स्टेट सिक्योरिटी के नाम पे कंप्लीट एग्जम्पशन दे दिया गया है स्टेट को, मतलब डेटा फिड्यूशरी के लिए चीजें लागू होंगी प्राइवेट कंपनीज के लिए, लेकिन सरकार चाहे कुछ भी करे नेशनल सिक्योरिटी के नाम पे, तो फिर यहां पे तो फिर जो राइट टू प्राइवेसी है वो वायलेट हो जाएगा। सरकार ने अपने आप को तो एक प्रकार से एग्जम्पशन ही दे दिया, सारी चीजें तो प्राइवेट कंपनीज के लिए लागू हैं। नेक्स्ट है right to data portability and right to be forgotten. क्या मतलब है इसका डेटा पोर्टेबिलिटी का? देखो मान लीजिए मैं ना ट्विटर यूज कर रहा हूं, दस साल तक मैंने ट्विटर यूज किया, दस साल में मैंने बहुत सारे जो पर्सनल पिक्चर्स हैं वो अपलोड की, बहुत सारी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन ट्विटर पर डाली, लेकिन दस साल के बाद अब मैं चाहता हूं कि कोई और सोशल मीडिया का प्लेटफॉर्म मैं इस्तेमाल करूंगा, तो मेरे पास ना ये कंट्रोल होना चाहिए कि पिछले दस साल का डेटा जो भी मैंने ट्विटर पर डाला है ना वो मैं डाउनलोड कर लूं एक ही फाइल में, और वो फाइल फिर मैं अपलोड कर दूं किसी दूसरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर अब जिसको मैं यूज करना चाहता हूं, ताकि पिछले दस साल का सारा डेटा दूसरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे आ जाए जिसको मैं यूज करना चाहता हूं। ये है डेटा पोर्टेबिलिटी, मतलब आप डेटा को एक प्लेटफॉर्म से दूसरे प्लेटफॉर्म पर ट्रांसफर कर रहे हो आसानी से।
नेक्स्ट है राइट टू बी फॉरगेटन। ये राइट क्या कहता है, मान लीजिए ना महेश ने कोई अपराध कर दिया, मतलब आरोप लग गया महेश के ऊपर। अब इंटरनेट पर काफी सारी न्यूज आ गई कि महेश ने ये अपराध किया है, मतलब आरोप लगा है महेश के ऊपर। बाद में कोर्ट ने महेश को बाइज्जत बरी कर दिया, लेकिन वो जो न्यूज है ना महेश ने अपराध किया है, शुरुआत में जो आई थी अलग अलग इंटरनेट प्लेटफॉर्म्स पे, वो न्यूज तो वहीं पे रहती है। कोई गूगल में सर्च करेगा तो शुरुआती जो न्यूज थी ना जब महेश पे आरोप लगा था वो तो सालों साल रहती है। बेशक कोर्ट ने बाद में महेश को बरी कर दिया, लेकिन पहले जो आरोप लगा था वो न्यूज तो मिटेगी नहीं। तो ये राइट टू फॉरगेटन ये कहता है कि जिसकी भी न्यूज है ना वो इंटरनेट से हटवाना चाहता है तो वो हटवा सके, उसके पास ये अधिकार होना चाहिए। इन दोनों चीजों को ना बिल में स्थान नहीं दिया गया है, ना तो डेटा पोर्टेबिलिटी और दूसरा ना ही right to be forgotten. Next, risk of harms. Bill ना ये रेगुलेट नहीं करता है कि पर्सनल डेटा की प्रोसेसिंग से क्या नुकसान हो सकता है, उस चीज को रेगुलेट नहीं किया गया है इस बिल में। और सबसे लास्ट में transfer of personal data outside India. मान लीजिए इंडिया से पर्सनल डेटा ले जाया गया बांग्लादेश। अब बांग्लादेश में तो देखो पर्सनल डेटा को सुरक्षा के लिए उतने इंतजाम नहीं है जितना इंडिया में है, लेकिन इस चीज पे भी ध्यान नहीं दिया गया है बिल में कि इंडिया से किसी दूसरे देश में पर्सनल डेटा ले जाया जा रहा है, वहां पे स्टैंडर्ड नहीं है पर्सनल डेटा को सुरक्षित रखने के लिए, तो इस केस में क्या। नेक्स्ट है डेटा प्रोटेक्शन बोर्ड। देखो डेटा प्रोटेक्शन बोर्ड के सदस्यों को सरकार के द्वारा अपॉइंट किया जाएगा तो वो सरकार के कहने पर काम करेंगे, सरकार के खिलाफ तो कोई ऑर्डर पास करेंगे ही नहीं। और मेंबर्स की टर्म भी सिर्फ दो साल की है, ज़्यादा की नहीं है, उनको रीअपॉइंट भी किया जा सकता है सरकार के द्वारा। तो ये बोर्ड तो जाहिर तौर पे इंडिपेंडेंट होकर काम नहीं करेगा, सरकार के इशारे पर काम करेगा। ये गलत है, बोर्ड इंडिपेंडेंट होना चाहिए था। तो कुल मिला के देखो ये पूरा बिल हमने डिस्कस किया, digital personal data protection bill, और अच्छे से आपको समझ में आया होगा। आप भी बताइए कोई कंसर्न है आपका इस बिल को लेके तो जरूर कमेंट बॉक्स में आप लिखिए। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल केरला के नए नाम से संबंधित है। आप GS Paper 2 से इस आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। कल यानी 9 अगस्त को ना केरला की स्टेट असेंबली ने ना एक रेजुलेशन पास कर दिया कि केरला को आगे से ना केरलम नाम से जाना जाए, केरलम, क्योंकि ना मलयालम लैंग्वेज में केरला को केरलम ही कहा जाता है। प्रोसीजर क्या है, देखो संविधान का आर्टिकल 3 जो है ना वो डील करता है फॉर्मेशन ऑफ स्टेट्स, स्टेट के एरिया में बदलाव करना है, बाउंड्री में बदलाव करना है, या फिर एग्जिस्टिंग स्टेट का नाम चेंज करना है, इन सबसे डील करता है आर्टिकल नंबर 3 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। तो इसमें अब सेंट्रल गवर्नमेंट को अमेंडमेंट करना होगा।
आठवें शेड्यूल में भी चेंज करना होगा। मतलब काफ़ी सारी चीज़ें हैं जहां पे सेंट्रल गवर्नमेंट को नाम चेंज करवाना होगा केरला का। आगे से केरलम नाम से केरला को जाना जाएगा। केरला की विधानसभा में सीएम ने बोलते हुए कहा कि देखो बाकी सभी लैंग्वेजेस में केरला कहा जाता है, लेकिन केरला को मलयालम में केरलम ही कहा जाता है, तो इसलिए हम चाहते हैं कि हमारे राज्य को लोग मलयालम में जो नाम है ना केरलम, उसके नाम से ही जाने। देखो नाम चेंज करने की जो ये प्रथा है ना हमारे देश में काफ़ी ज़्यादा सुर्खियों में है। एक बार ये पूरा इशू हम डिटेल से जान लेते हैं। जो प्रोसीजर है स्टेट के नेम को चेंज करने का, उस प्रोसीजर को स्टार्ट किया जा सकता है या तो पार्लियामेंट से या फिर स्टेट लेजिस्लेचर से। अब देखो कैसे नाम चेंज हुए हैं ये हम जानते हैं आज़ादी के बाद। जैसे किंग्सवे दिल्ली में जो इम्पोर्टेंट प्लेस है जहाँ पे परेड होती है रिपब्लिक डे के मौके पर, पहले इसे किंग्सवे के नाम से जाना जाता था, राजा का रास्ता। आज़ादी के बाद इसे चेंज करके राजपथ रख दिया गया। क्वींसवे रानी का रास्ता एक जगह है, वहां पे उसका नाम बदल के जनपथ रख दिया गया। बहुत सारे हमारे जो महान फ्रीडम फाइटर्स हैं उनके नाम पर बहुत सारी कॉलोनीज हैं, आपको पता है, जहां पे तैयारी होती है दिल्ली में ओल्ड राजेंद्र नगर। नाम कहाँ से आया? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद से आया राजेंद्र नगर। पटेल नगर कहाँ से आया? सरदार पटेल के नाम से पटेल नगर आया। लाजपत नगर दिल्ली में फेमस है, वो कहाँ से आया? लाला लाजपत राय के नाम से आया। तो इस प्रकार से अनेकों जगह ऐसी हैं जहां पर पहले नाम वायसराय या फिर ब्रिटिश किंग्स क्वींस के नाम पर हुआ करते थे, बट बाद में नाम चेंज करके हमारे जो महान फ्रीडम फाइटर्स हैं उनके नाम पर उन जगहों का नाम रख दिया गया। ये कुछ फेमस लोकेशंस हैं जिनका नाम हाल फिलहाल में बदला गया। इलाहाबाद का नाम प्रयागराज, फैजाबाद डिस्ट्रिक्ट का नाम अयोध्या, मुगलसराय का नाम दीनदयाल उपाध्याय नगर। लिस्ट लंबी है लेकिन आपको सिर्फ एग्जाम्पल के लिए दो तीन याद रखने की आवश्यकता है। अब होता क्या है, बहुत बार देखो लिंग्विस्टिक करेक्टनेस के लिए सिटीज़ का नाम चेंज कर दिया जाता है। जैसे ब्रिटिशर्स ने हमारे देश में रूल किया तो ब्रिटिश ईरा में कुछ सिटीज़ को गलत नाम से पुकारा जाने लगा, जैसे बॉम्बे जो लिंग्विस्टिकली गलत है तो इसे ठीक करना पड़ा, इसे अब मुंबई के नाम से जाना जाता है। बेंगलोर पहले जाना जाता था जो लिंग्विस्टिकली गलत है, लैंग्वेज के हिसाब से देखें तो गलत है, इसको अब आज के समय में बेंगलुरु के नाम से जाना जाता है। मद्रास को चेन्नई के नाम से, कलकत्ता को कोलकाता के नाम से। ब्रिटिशर्स ने जब देश में रूल किया था ना, कुछ सिटीज़ का नाम गलत हो गया लिंग्विस्टिकली, यानी लैंग्वेज के हिसाब से गलत हो गया, तो उसे ठीक किया जाता है। अब इसके बाद कई बार रीजनल हीरोज़ के नाम पर प्रोजेक्ट का नाम रखा जाता है ताकि लोकल लोग जो हैं लोकल हीरो को याद रखें, सम्मान दें। जैसे देखो विक्टोरिया टर्मिनस का नाम चेंज करके शिवाजी छत्रपति टर्मिनस रख दिया गया। और भी बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जिनका नाम रखा गया है रीजनल हीरोज़ के नाम पर।
नेक्स्ट, कई बार कोई पॉलिटिकल पार्टी जो सत्ता में होती है अपने फायदे के हिसाब से नाम रख देती है। जैसे कनाट प्लेस का नाम राजीव चौक रख दिया गया पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी के नाम पर। यूपी सरकार ने काफ़ी सारे नाम चेंज किए, उसमें देखो पॉलिटिक्स भी इन्वॉल्व होती है अगर सीधा सीधा बोले। जैसे कि कई बार किसी एक वर्ग के वोट्स को मोबिलाइज करने के लिए, फॉर एग्जांपल हिंदू वोट्स को मोबिलाइज करने के लिए सिटी का नाम चेंज कर दिया जाता है। इसके बाद आर्टिकल में कहा जाता है, देखो कई बार नाम चेंज करना सही भी है, जैसा हमने बहुत सारे पॉइंट्स डिस्कस किए, कॉलोनियल जो लिगेसी है उसे छुटकारा पाने के लिए नाम चेंज किया जाता है तो कुछ गलत नहीं है। वैसे भी अब इंडिया जितना तेज़ी से डेवलप हो रहा है, आने वाले सालों में अर्बन पॉपुलेशन का शेयर 50% तक हो जाएगा, बहुत सारे नए प्रोजेक्ट्स बनेंगे, नई सारी सिटीज़ इस्टाब्लिश होंगी, उनको नाम देने की आवश्यकता पड़ेगी। तो ये सब चीज़ें ध्यान में रख के नाम दिए जाते हैं। जैसे किसी ने हमारे समाज में काफ़ी ज़्यादा कंट्रीब्यूट किया है, फॉर एग्जांपल अब्दुल कलाम साहब ने, तो इन महान लोगों के नाम पे अगर किसी जगह का नाम रखा जाता है तो कुछ गलत नहीं है। बट देखो वोट बैंक को देखते हुए या फिर ऐसा कोई नाम रखने से जिससे समाज डिवाइड हो, ऐसा नाम नहीं रखना चाहिए। और नाम रखना पॉलिटिकल रेजीम से रिलेटेड नहीं होना चाहिए। जैसे एक पार्टी आई नाम चेंज कर दिया, दूसरी पार्टी आई फिर से नाम चेंज कर दिया, ये नहीं होना चाहिए। पॉइंट समझ गए आप ना? वोट बैंक पॉलिटिक्स नहीं होनी चाहिए। अब जैसे कुछ नाम बदले जाते हैं, फॉर एग्जांपल कल्चर को प्रिजर्व करने के लिए गुड़गांव का नाम गुरुग्राम रख दिया गया, ये भी नाम चेंज होना एक प्रॉपर मैकेनिज्म के साथ हो, ऐसा नहीं कि विम्स एंड फैंसीज के हिसाब से कोई कंट्रोवर्सी हुई, बाद में किसी कम्युनिटी को नीचा दिखाने के लिए नाम चेंज कर दिया, ऐसा नहीं होना चाहिए। अब कुछ डिसएडवांटेजेस भी हैं, बार बार नाम चेंज किए जाते हैं। जैसे एक तो लोगों के मन में कंफ्यूजन पैदा होता है, और नाम चेंज करने से ऐसा तो है नहीं शहर की सिचुएशन चेंज हो जाती है, शहर तो देखो वैसा का वैसा ही रहता है। अब कुछ लोग तो पुराने नाम से ही शहर को जानते हैं। वाराणसी बेशक ऑफिशियल नाम हो हिस्टोरिकल सिटी का, लेकिन आइडिया अभी भी बनारसी है। बनारस के नाम से पुराने लोग जानते हैं, चीज़ें बिकती हैं, बनारसी साड़ी जैसे। कल्चरल जीनोसाइड, ये वो पॉइंट है। कई बार ऐसा होता है पॉलिटिक्स के चलते जो नाम चेंज किए जाते हैं ना, उससे एक कम्युनिटी फिर ऐसा महसूस करने लगती है कि क्या हमारा कोई कंट्रीब्यूशन ही नहीं है देश के इतिहास में, हमको नीचा दिखाया जा रहा है, ये नहीं होना चाहिए। और इकोनॉमिक कॉस्ट भी होती है नाम चेंज करने की, हर जगह नाम चेंज करना, बिल्डिंग्स पे, सरकारी जो बिल्डिंग्स है वहाँ पे, पेपर्स में बहुत पैसा लगता है।
वे फॉरवर्ड में कहा जाता है, देखो कोर्ट ने वार्निंग दी इस केस में कि संविधान के प्रियम्बल में जो फ्रेटर्निटी की बात कही गई है ना, भाईचारा होना चाहिए समाज के विभिन्न कम्युनिटीज के बीच में, उस भाईचारा को मेंटेन करने की आवश्यकता है, लेकिन नाम बार बार चेंज करने से ना भाईचारा में टूट आती है। सोसाइटीज को, प्रेजेंट सोसाइटीज को री एजुकेट करने की आवश्यकता है, ना कि नाम चेंज करने की आवश्यकता है। नाम मतलब री एजुकेट मतलब ऐसा कि पास्ट में ऐसी गलतियां की गई हैं, उन गलतियों को नहीं दोहराना है, ऐसी वैल्यूज को फिर से सिखाने की आवश्यकता है। पॉलिटिक्स इन सब चीज़ों से दूर रखो, और अगर नाम चेंज भी हो तो प्रॉपर फिलोसफी के हिसाब से हो, ऐसा नहीं कि जब मर्जी आया किसी सिटी का नाम चेंज कर दिया। फॉरेन कंट्रीज से सीखना चाहिए। फॉरेन कंट्रीज में देखो नाम जैसे लोकल जगहों के नाम पे होते हैं, जैसे Amsterdam airport, Beijing airport, Dubai airport, ऐसे सिंपली नेचर के नाम पे होते हैं। जैसे कैलिफोर्निया साइड में आपने देखा होगा बहुत सारी जगहों का नाम ओक स्ट्रीट होता है, पेड़ों के नाम पे, नेचर के नाम पे। तो वैसा ही कुछ हम भी कर सकते हैं। और सबसे लास्ट में तो देखो नाम में कुछ नहीं पड़ा है इतना ज़्यादा, ग्रोथ पे प्रायोरिटी होनी चाहिए। सिटीज़ को कैसे डेवलप किया जाए, गरीबी को कैसे ख़त्म किया जाए, इन चीज़ों पे ज़्यादा फोकस होना चाहिए। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया नाम को चेंज करने की पॉलिटिक्स से संबंधित। चलते हैं आगे। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल Communal violence से संबंधित है। आप GS Paper 1 में कम्युनलिज्म से इस आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। हाल ही में देखो नूह में, हरियाणा के नूह में वायलेंस देखने को मिला। इसके अलावा मणिपुर में तो वायलेंस से आप भली भांति से परिचित हो, काफ़ी समय से वायलेंस चल रहा है। जी हाँ, वो भी Communal violence है। Communal violence मतलब violent conflict between different communities, अलग अलग कम्युनिटीज़ के बीच में वायलेंट कंफ्लिक्ट होता है, लड़ाई होती है। किस आधार पर? रिलीजन के आधार पर या फिर एथनिसिटी के आधार पर या फिर कल्चर के आधार पर, किसी भी आधार पर, इनमें से किसी भी आधार पर जब दो कम्युनिटीज़ के बीच में आपस में वायलेंट कंफ्लिक्ट हो जाता है, लड़ाई झगड़ा खून खराबा हो जाता है, तो वो Communal violence है। जैसे हाल ही में हरियाणा के नूह में दंगे हुए, इसके अलावा मणिपुर में जो चल रहा है मेती और कुकी कम्युनिटी के बीच में। देखो ओवरऑल पिक्चर डिस्कस करते हैं, एक केस की बात नहीं करते हैं, ओवरऑल एक बड़ी तस्वीर देखते हैं Communal violence आखिरकार होता क्यों है। हिस्टोरिकल ग्रेवेंसेस, देखो पास्ट कंफ्लिक्ट होते हैं कई बार दो कम्युनिटीज के बीच में, पुरानी टेंशन्स होती हैं, पुराने मुद्दे होते हैं जो रह रहकर फिर से रिवाइव होते रहते हैं समय समय पर, इस वजह से Communal violence होता है। नेक्स्ट है media and social media. Social media और मीडिया पर ना कई बार बहुत ज़्यादा गलत इंफॉर्मेशन शेयर की जाती है। इससे एक कम्युनिटी के लोगों में ना दूसरी कम्युनिटी के लोगों के प्रति नफरत पैदा हो जाती है कि हमारी कम्युनिटी के साथ ऐसा हुआ है। डिवाइड जो है दो कम्युनिटीज़ के बीच में बढ़ जाता है। इसमें अफवाहें भी जो हैं आग में फ्यूल डालने का काम करती हैं। नेक्स्ट पॉलिटिकल फैक्टर्स, कई बार देखो जानबूझ के पॉलिटिकल लीडर्स के द्वारा या फिर कुछ पॉलिटिकल पार्टीज के द्वारा एथनिसिटी के नाम पे या फिर धर्म के नाम पे या फिर कल्चर के नाम पे लोगों को बांटा जाता है ताकि एक वर्ग के, एक सेक्शन के वोट को इकट्ठा किया जा सके, ध्रुवीयकरण किया जा सके, एक पार्टी के पक्ष में वोट को पोलराइज किया जा सके। समझ गए? पहले अंग्रेज भी ऐसा किया करते थे आजादी से पहले, और अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज आज ऐसा करती हैं। इसके बाद नेक्स्ट है सोशल फैक्टर्स। बहुत बार ना कुछ कम्युनिटीज को लेकर ना स्टीरियोटाइपिंग हो जाती है, मतलब मिथ, मिसबिलीफ लोगों में हो जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल हिंदू तो ऐसे होते हैं, मुस्लिम्स ऐसे होते हैं, मेती ऐसे हैं, कुकी ऐसे हैं, उनके साथ ना अलग-अलग मिसबिलीफ अटैच हो जाते हैं। तो इस वजह से भी नफरतें पैदा हो जाती हैं कम्युनिटीज के बीच में। एक कम्युनिटी के लोगों की दूसरे कम्युनिटी के लोगों के प्रति जो अप्रोच है वो बदल जाती है मिसबिलीफ्स के कारण। नेक्स्ट है कल्चरल फैक्टर्स। कल्चरल फैक्टर्स जैसे मतलब देखो अलग-अलग सेक्शंस का कल्चर अलग होता है, लाइफस्टाइल अलग होता है, वैल्यूज अलग होती हैं। बट ना आज के समय में ना कल्चरल डाइवर्सिटी इरोड हो रही है, मतलब लोगों की जो टॉलरेंस है ना दूसरे कल्चर्स के प्रति वो कम हो रही है, पहले बल्कि ज्यादा हुआ करती थी। इस वजह से भी डिवाइड हो जाती है सोसाइटी। नेक्स्ट है इकोनॉमिक फैक्टर्स। कई बार देखो ये भी Communal violence का रीजन बनते हैं। लगता है जैसे मणिपुर में देखिए जो मैती कम्युनिटी है उनको लगता है कि हमें नुकसान हो रहा है, हमारे पास रिजर्वेशन नहीं है। और जो कुकी कम्युनिटी है उनको ये लगता है कि हमारे पास जॉब्स नहीं है, ज़्यादातर जॉब्स मैती कम्युनिटी के लोगों को मिली हुई हैं। यानी इकोनॉमिक फैक्टर्स, इसके कारण भी Communal violence होता है जब एक कम्युनिटी को लगता है कि हमें हमारा हक नहीं मिल रहा है। नेक्स्ट है lack of education and awareness. देखो मिस इन्फॉर्मेशन नहीं होती, एजुकेशन नहीं होती, तो ऐसी सिचुएशन में Communal violence की संभावना ज़्यादा होती है क्योंकि लोगों को मैनिपुलेट करना आसान होता है। कोई जरूरी नहीं देखो हमेशा अनएजुकेटेड लोग ही Communal violence में पार्टिसिपेट करते हैं, कई बार एजुकेटेड लोग भी करते हैं, लेकिन ज़्यादातर संभावना यही रहती है कि जो अनएजुकेटेड लोग हैं उनको मैनिपुलेट करना, उनको गलत इंफॉर्मेशन दे के कन्विंस करवाना आसान रहता है। अब आप लोग हो, जैसे आप लोग एजुकेटेड हो, यूपीएससी की तैयारी की है, आपको कोई आसानी से मिसबिलीफ नहीं दे सकता, गलत इंफॉर्मेशन नहीं दे सकता, आप आसानी से विश्वास ही नहीं करोगे। नेक्स्ट, Communal violence का कंसिक्वेंस क्या होता है? लोगों को देखो अपना घर बार छोड़ के भागना पड़ता है, जैसे गुड़गांव में माइग्रेशन देखने को मिल रहा है, मणिपुर में देखने को मिला। नेशनल इमेज खराब होती है, इंडिया की इमेज कितनी खराब होती है कि यार यहाँ तो दंगे होते हैं। अब जैसे हरियाणा के नूह में हिंसा हुई, दिल्ली से 50-60 किलोमीटर के डिस्टेंस पे है नूह, तो यार वर्ल्ड के अलग-अलग देशों में क्या संदेश गया है कि इंडिया में तो कैपिटल से इतनी किलोमीटर की दूरी पर इतने भयंकर दंगे हुए जिसमें 6-7 लोगों की जान चली गई। इमेज खराब होती है, इन्वेस्टमेंट नहीं आती फिर, और बहुमूल्य जानों का तो देखो लॉस होता ही है, हर एक इंसान की जान कीमती है, प्रॉपर्टी का नुकसान होता है। नूह हिंसा में इतने सारे जो व्हीकल हैं वो जला दिए गए, मणिपुर में कितना नुकसान हुआ। सोशल डिवीजन होती है, समाज कमजोर होता है, देश को देखो आगे ले जाना है, वर्ल्ड पावर बनाना है, अगर हम सभी एकजुट नहीं है तो फिर क्या फायदा। तो सारी एनर्जी तो सरकार की लोगों को एकजुट करने में लगी रहेगी, हिंसा को कंट्रोल करने में लगी रहेगी। कब तो हम रिसर्च पे ध्यान देंगे, कब हम देश को आगे ले जाने पर ध्यान देंगे, स्टार्टअप्स पे ध्यान देंगे। तो नेक्स्ट पॉइंट इकोनॉमिक इंपैक्ट से संबंधित है, इन्वेस्टमेंट नहीं आएगी तो जाहिर तौर पे नुकसान होगा। साइकोलॉजिकल ट्रामा, जिन जो देखो दंगों से गुजरते हैं उन पे बहुत गहरा इंपैक्ट पड़ता है। पॉलिटिकल इंप्लीकेशंस भी हैं, डेमोक्रेसी कमजोर होती है, सिक्योरिटी पे इंपैक्ट पड़ता है, नेशनल सिक्योरिटी पे, रीजनल सिक्योरिटी पे, इंटरनेशनल सिक्योरिटी पे। एक्सटर्नल एक्टर्स इन्वॉल्व हो जाते हैं, जैसे चाइना इन्वॉल्व हो गया मणिपुर में। अलग अलग जो दूसरी फॉर्म ऑफ वायलेंस है उनसे लिंक होता है communal violence का, जैसे टेररिज्म, इंसर्जेंसी, ये सब चीज़ें आप मणिपुर में अभी देख रहे हो, आर्म्स प्रोलिफरेशन। क्या कैसे हम communal violence को खत्म कर सकते हैं? पॉलिटिकल अकाउंटेबिलिटी, पॉलिटिकल लीडर्स को अकाउंटेबल बनाना होगा अगर वो communal violence फैलाते हैं तो। इंटर कम्युनिटी डायलॉग हो, अलग अलग कम्युनिटीज़ के बीच में बातचीत होनी चाहिए। लीगल फ्रेमवर्क हो ताकि अलग अलग कम्युनिटीज़ के इंटरेस्ट और राइट्स को प्रोटेक्ट किया जा सके। हेट स्पीच, हेट क्राइम्स को प्रिवेंशन करने के लिए लीगल फ्रेमवर्क होना चाहिए। इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म को स्ट्रॉन्ग बनाया जाए, जैसे पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन जो है उनको रिफॉर्म किया जाए कम्युनल इश्यूज को एड्रेस करने के लिए। इंडिपेंडेंट बॉडीज को एम्पावर किया जाए। पीस के लिए एजुकेशन फैलाई जाए ताकि लोगों को मैनिपुलेट करना मुश्किल हो। अलग अलग कल्चर को प्रिजर्व करके रखा जाए। इसके बाद सोशल रिफॉर्म्स आने चाहिए, मतलब समाज में हार्मनी हो, समाज में एक कम्युनिटी का दूसरे कम्युनिटी के प्रति ट्रस्ट हो, ये सब चीज़ों पे सरकार ध्यान दे। इसके लिए youth groups, women groups, religious leaders ये भी एक बड़ा रोल प्ले कर सकते हैं। इकोनॉमिक मेजर्स, इकोनॉमिक डिस्पैरिटीज को कम करने के लिए इकोनॉमिक मेजर्स लिए जाने चाहिए ताकि ऐसा ना हो एक कम्युनिटी का विकास हो जाए दूसरी कम्युनिटी का ना हो। तो ये सारे स्टेप्स उठाए जा सकते हैं communal violence को खत्म करने के लिए। इसके बाद लास्ट आर्टिकल cluster bomb से संबंधित है। आप जीएस पेपर सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। यूएस ने हाल ही में फैसला लिया कि हम यूक्रेन को क्लस्टर म्यूनिशंस देंगे और इसके बाद रशिया ने भी जवाब दिया कि हम और भी ज़्यादा क्लस्टर म्यूनिशंस को इस्तेमाल करेंगे। देखो क्लस्टर म्यूनिशन होता क्या है, मान लीजिए यहां से लॉन्च किया गया ये बम ना छोटे छोटे सब म्यूनिशंस में, सब बॉम्ब्स में डिवाइड हो जाता है हवा में ही। एक बॉम्ब लॉन्च किया था, लेकिन इसके अंदर यहां पे इस तस्वीर में देखिए छोटे छोटे कई सारे बॉम्ब हैं जो हवा में फट पड़ते हैं और फिर अलग अलग डायरेक्शन में जाते हैं। इतने सारे जो है ना अलग अलग डायरेक्शन में जाएंगे और कुछ तो फट जाते हैं, कुछ फटते भी नहीं हैं। जो नहीं फटते हैं वो लंबे समय तक फिर एक बॉम्ब का काम करते हैं, मतलब कभी भी सिविलियन ने छुआ छुआ और वो फट गया, डर बना रहता है हमेशा। मान लीजिए इस बॉम्ब के अंदर ये सौ छोटे छोटे बॉम्ब थे, जो अलग अलग डायरेक्शन में गिरते ही फट पड़े, लेकिन 90 फट पड़े, 10 अभी जमीन पे वैसे ही पड़े हैं। अब आज से दो साल बाद किसी सिविलियन ने इसको छू लिया जो पहले नहीं फटा था, अब फट जाएगा और सिविलियन की डेथ हो जाएगी। तो ये खतरा है cluster bomb का या फिर क्लस्टर म्यूनिशन का। इनको देखो सेकेंड वर्ल्ड वार में इस्तेमाल किया गया, यूएसए ने अलग अलग अपने वार्स में इस्तेमाल किया है क्लस्टर बॉम्ब्स को, वियतनाम वार में, अफगान वार में, इराक वार में। अभी हाल ही में रसिया ने भी यूक्रेन के अगेंस्ट इसे इस्तेमाल किया है। लेकिन अब एकदम से तस्वीर बदल गई जब यूएस ने बोला कि हम ये बॉम्ब जो है यूक्रेन को भी देंगे ताकि यूक्रेन रशिया के खिलाफ अच्छे से लड़ाई लड़ सके। देखो ये इतने खतरनाक हैं कि इनके खिलाफ ना एक कन्वेंशन आ चुकी है 2008 में, कन्वेंशन ऑन क्लस्टर म्यूनिशन। ये मेजर स्टेप है cluster bomb को इरेडिकेट करने के लिए, खत्म करने के लिए कि विभिन्न देश इसका इस्तेमाल ना करें। अब देखो दिक्कत यह है, ये ट्रीटी जो है ना, जो हमने अभी डिस्कस की है कन्वेंशन ऑन क्लस्टर म्यूनिशन, ये यूनिवर्सल नहीं है, सभी देशों ने इसे नहीं साइन और रेटिफाई किया है, सिर्फ 112 देशों ने इस ट्रीटी को एडोप्ट किया है। लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट कंट्रीज ने इस ट्रीटी को एडोप्ट नहीं किया है, जैसे US, Russia, China, Israel, India, इन्होंने इस कन्वेंशन को नहीं साइन किया है और यूक्रेन भी मेंबर नहीं है। तो राइटर क्वेश्चन उठाते हैं, क्या ये मान लें कि यूक्रेन रशिया मेंबर नहीं है इसलिए वो cluster bomb का इस्तेमाल कर सकते हैं? आंसर है नो। आंसर नो इसलिए है क्योंकि और बहुत सारे इंटरनेशनल कन्वेंशंस हैं, जैसे 1949 का जेनेवा कंसेंट जेनेवा कन्वेंशन आर्टिकल 51 सेक्शन 4, इसमें एडिशनल प्रोटोकॉल 1 है जिसमें बोला गया है कोई भी देश ना इनडिस्क्रिमिनेट फोर्स का इस्तेमाल नहीं करेगा। इनडिस्क्रिमिनेट फोर्स मतलब ऐसा नहीं कि आप फर्क ही महसूस नहीं कर सको कि आपने जो बम फोड़ा है वो किसी मिलिट्री साइट पे फोड़ा है या फिर सिविलियन ठिकाने पे फोड़ा है, किसके अगेंस्ट आपने बम फोड़ा है, किसके अगेंस्ट आपने हमला किया है, आप फर्क महसूस ना करो, ऐसे हथियारों का आप इस्तेमाल नहीं करोगे। आपका जो टारगेट होगा वो सिविलियंस नहीं होने चाहिए किसी भी कीमत पे, ये बोला गया है जिनेवा कन्वेंशन 1949 में। इसके अलावा सेक्शन 5 में, आर्टिकल 51 सेक्शन 5 में यह भी बोला गया है ऐसा कोई अटैक या फिर ऐसी कोई फोर्स का इस्तेमाल नहीं किया जाएगा किसी देश के द्वारा जिससे सिविलियन पॉपुलेशन या फिर सिविलियन ऑब्जेक्ट को नुकसान पहुंचे। समझ गए? मान लीजिए किसी देश ने हमला प्लान किया मिलिट्री साइट पे, लेकिन इतना ज्यादा फोर्स का इस्तेमाल कर लिया कि मिलिट्री साइट के साथ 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 की जो सिविलियन पॉपुलेशन है उनके ठिकानों को भी नुकसान पहुंचा, उनकी भी डेथ हो गई, तो ऐसा एक्सेसिव फोर्स का इस्तेमाल नहीं किया जाएगा किसी देश के द्वारा। तो राइटर कहते हैं ये चीजें तो देखो सभी देशों पर लागू हैं, तो यूं नहीं कहा जा सकता यूक्रेन रशिया के द्वारा कि हम तो पार्टी नहीं है कन्वेंशन ऑन क्लस्टर म्यूनिशन की, तो इसलिए हम तो इस्तेमाल करेंगे नहीं। यूएसए के लिए भी गलत है, यूएसए को भी हथियार नहीं देना चाहिए यूक्रेन को, गलत है।
दोनों गलत हैं। अब चलते हैं आगे। इसके बाद आज की एथिकल टर्म है सेल्फलेसनेस। जब देखो कोई पर्सन अपनी जरूरतों के बजाय दूसरों की जरूरतों को लिए ज्यादा कंसर्न होता है ना, तो इस स्टेट को कहा जाता है, इस वैल्यू को कहा जाता है सेल्फलेसनेस। मान लीजिए ना आप जा रहे हो, आप ऑफिस से घर जा रहे हो, आपने देखा रास्ते में ना किसी की गाड़ी खराब हो गई, गाड़ी खराब हो गई, आप थके हुए हो, लेकिन बावजूद इसके आप उतर जाते हो अपने व्हीकल से उस गाड़ी वाले की मदद करने के लिए, तो ये सेल्फलेसनेस है। आप एग्जाम्पल दीजिए अपनी लाइफ में कब आपने सेल्फलेसनेस को प्रमोट किया है या प्रैक्टिस किया है। आप बताइए पर्सनल लाइफ से संबंधित कोई एग्जाम्पल, कब आपने ऐसा बिहेव किया कि आपने अपनी जरूरतों के बजाय दूसरों की जरूरतों को ज़्यादा तवज्जो दी। ये क्वेश्चंस हैं जो आपको अटेम्प्ट करने हैं। दो क्वेश्चंस हैं, दोनों के आंसर्स आपको 250 वर्ड्स में देने हैं। 15 मार्क्स के ये दोनों क्वेश्चंस हैं। ये कल के आर्टिकल्स हैं जो हमने डिस्कस किए थे, बिना टाइम गवाए जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं। राइस एक्सपोर्ट बैन, इंडिया ने राइस एक्सपोर्ट पर बैन लगा दिया। इंडिया जियोपॉलिटिकल रियलिटीज के हिसाब से एक्ट करना चाहता है, मतलब उन देशों को राइस देना चाहता है जिनको अभी जरूरत है, जैसा कि इंडिया ने वीट एक्सपोर्ट के दौरान किया था। इसके अलावा सरकार के ध्यान में पॉलिटिकल फैक्टर्स भी हैं कि कहीं इलेक्शन से पहले महंगाई ना बढ़ जाए, ये सब सोचते हुए सरकार ने फैसला लिया है। और अलग-अलग देश ऐसा करते हैं, मतलब पी एल फोर एटी प्रोग्राम में यूएस ऐसा, यूएस ने ऐसा किया, नाइनटीन सेवेंटीज़ में अरब कंट्रीज ने ऐसा किया, तेल सिर्फ उन्हीं को दिया जिसने उनका साथ दिया, यूएसए यूएसए के मित्र देशों को तेल नहीं दिया क्योंकि उन्होंने इसराइल का साथ दिया। तो यहाँ पे एथिकल डायलेमास जैसे national sovereignty versus global humanitarian responsibility, short term political gain versus long term political stability, ethical responsibility versus geopolitical realities, और सबसे लास्ट में support for farmers versus food security for all, ये सारे एथिकल डायलेमास यहाँ पे इन्वॉल्व हैं। Next, revised manufacturing rule for drug firms. सरकार ने ना ये रूल्स बोला है सभी कंपनीज को, ड्रग कंपनीज को फॉलो करने के लिए, टाइम भी दिया है। वो कंपनीज जिनका टर्नओवर 250 करोड़ से ज्यादा है उनको एक साल का टाइम दिया है, जिनको टर्नओवर 250 करोड़ से ज्यादा है उनको 6 महीने का टाइम दिया है। गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिसेस जैसे ड्रग्स की क्वालिटी को मैनेज करना, ये सारी चीजें हैं जो कल हमने डिस्कस की थी। रिस्क को मैनेज करना, सारी चीजों का डॉक्यूमेंटेशन करना, डेविएशन नहीं होना चाहिए मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस में। सरकार ने क्यों किया गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिसेस, क्यों लागू की? क्योंकि देखो एक तो हमारी इंडिया की ड्रग कंपनीज के ड्रग से ना काफी सारे लोगों की डेथ हो गई अलग-अलग देशों में, जैसे उज्बेकिस्तान में, गैम्बिया में, यूएस में, तो इंडिया का नाम खराब हो रहा था। सरकार ने खुद इंस्पेक्शन करवाई तो इंस्पेक्शन ने पाया कि 10,500 में से सिर्फ 2,000 कंपनीज चीजों को फॉलो कर रही हैं।
और इसके अलावा देखो दो तीन इशू हैं। एक इशू डेटा से संबंधित है। हमारी जो ड्रग कंपनीज है ना, डेटा मेंटेन नहीं करती। रेगुलेटर, ग्लोबल रेगुलेटर सिर्फ डेटा को मानते हैं। स्टेबिलिटी वाली चीज है। छोटी छोटी कंपनीज ना पर्टिकुलर इन्वायरमेंट में ड्रग्स को स्टोर करके रखती हैं, लेकिन स्टेबिलिटी का टेस्ट नहीं रखती करती कि अलग अलग टेम्परेचर और वेदर में कैसे ड्रग बिहेव करेगी। इसकी वजह से नुकसान होता है। एक सेंट्रलाइज्ड IT platform होना चाहिए ताकि जिन ड्रग्स को लाइसेंस मिले उनकी क्वालिटी सेम रहे। ये सारे पॉइंट्स हमने डिस्कस किए। फिर बेसिक स्ट्रक्चर वाला आर्टिकल हमने डिटेल से डिस्कस किया था। ये तो देखो काफ़ी लंबा आर्टिकल है, ये एक मिनट में बताना पॉसिबल भी नहीं है। ये उम्मीद है कि आपको काफ़ी अच्छे से समझ में कल आया होगा, बढ़िया ढंग से हमने डिस्कस किया था पूरी जान लगा के। तो ये थी हमारी आज की डिस्कशन। फिलहाल इस डिस्कशन में इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.